समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी सनातन पांडे हमारे साथ मौजूद हैं। आपने 2019 में भी चुनाव लड़ा, 2024 में भी आप चुनाव लड़ रहे हैं। आइए बात करते हैं बलिया के विकास को लेकर। सनातन पांडे ने क्या सोच रखा है, क्या एम है, जिस सोच के तहत बलिया लोकसभा सीट से आप ताल ठोक रहे हैं। चूँकि आप पुराने लीडर हैं और समाजवादी विचारधारा के हैं और समाजवादी सरकार में आप राज्य मंत्री भी रहे हैं, बलिया के लिए क्या सोच रखा था आपने, वर्तमान समय में आपने क्या सोचा? इसके पहले भी 2019 में आप चुनाव लड़े थे, एक एम रहा होगा बलिया को लेकर। बलिया के विकास के बारे में क्या सोचते हैं आप?
बलिया उत्तर प्रदेश का सबसे पिछड़ा जनपद है। यहाँ पर कोई भी कल कारखाने और रोज़गार नहीं है। समाजवादी पार्टी की सरकार में एक सार्थक प्रयास हुआ था और समाजवादी पार्टी के तत्कालीन मुख्यमंत्री आदरणीय श्री अखिलेश यादव जी ने बलिया के मान सम्मान के लिए पूर्व प्रधानमंत्री, समाजवादी प्रधानमंत्री चंद्रशेखर जी के नाम पर यहाँ पर विश्वविद्यालय और स्पोर्ट्स कॉलेज देने का काम किया गया था। समाजवादी के पुरोधा छोटे लोहिया जनेश्वर जी के नाम पर गंगा पर ब्रिज बलिया में और बैरिया में भी लालगंज में गंगा पर बड़ा ब्रिज दिया गया था। दो ब्रिज जो है सरजू नदी पर दिए गए थे कि यातायात की सुविधा मज़बूत होगी तो क्षेत्र का विकास हो जाएगा।
यूनिवर्सिटी को लेकर क्या था?
हमारी सरकार को गए सात साल हो गया, लेकिन आज सात साल में वो यूनिवर्सिटी पूरी नहीं हो पाई है। जो कुछ भी देख रहे हैं वो समाजवादी पार्टी के ही कार्यकाल के पैसों से हुआ है। और स्पोर्ट्स कॉलेज जितना बना था समाजवादी पार्टी के शासनकाल में, उसी पर वो रुका हुआ है। समाजवादी पार्टी के शासनकाल में पूर्ण ब्रिज के काम जनेश्वर से का आज तक जो है अप्रोच का भी कार्य
अधर में लटक गया, पूरा नहीं हुआ।
पूरा नहीं हो पाया है। तो हमारे नेताओं ने, और ख़ास तौर उनकी ज़िम्मेदारी बनती है जो प्रदेश और केंद्र की सरकार में है, इन्होंने कोई प्रयास ही नहीं किया कि हम बलिया के खुशहाली के लिए, नौजवानों के उज्जवल भविष्य के लिए, शिक्षा के लिए, खेल के लिए जो कार्य समाजवादी पार्टी में शुरू हुए थे उसको पूरा करा दिया जाए।
जी।
आवागमन के लिए जो पुलों का जाल बिछ रहा था उसको पूरा करा दिया जाए। समाजवादी पार्टी की सरकार 2017 से प्रदेश में नहीं है। सांसद उस समय भी नीरज शेखर थे और आज भी सांसद हैं। अगर समाजवादी पार्टी की सरकार नहीं नहीं थी या समाजवादी पार्टी से वो संतुष्ट नहीं थे तो उन्होंने समाजवादी पार्टी का दामन छोड़कर उन्होंने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन किया। भारतीय जनता पार्टी की सरकार प्रदेश में भी है और देश में भी है और डबल इंजन की सरकार चल रही है, लेकिन डबल इंजन का कोई भी असर जनपद बलिया के विकास पर नहीं पड़ा है। और आज बलिया को अपने पिताजी के सोच के अनुरूप बनाना चाहते हैं। उनको भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन किए भी लगभग पाँच साल पूरा हो रहे हैं। वो आज भी सांसद हैं और अभी आगे कई वर्षों तक वो सांसद रहेंगे। अगर हमारी सरकार में पूरा नहीं हुआ तो उनको दबाव बनाकर बलिया के आन मान सम्मान, छात्रों के सवाल पर, नौजवानों के सवाल पर इन कार्यों को पूरा करा देना चाहिए था और उसके बाद जनता के बीच आना चाहिए था कि हमने समाजवादी पार्टी को छोड़ कर करके भारतीय जनता पार्टी इसलिए ज्वाइन किए कि समाजवादी प्रधानमंत्री हमारे पिता स्वर्गीय चंद्रशेखर जी के नाम पर जो संस्थाएँ दी गई थी उसको पूरा करने का मेरा संकल्प था, उसको हम पूरा करा करके आपके बीच आया हूँ। वह जो है अपने 2007 से लेकर करके 2024 तक 17 साल में, जिसमें पाँच वर्ष का कार्यकाल भारतीय जनता पार्टी का है, जो डबल इंजन की सरकार का भी है, उन्होंने कौन भी एक काम बलिया में नया किया है जिससे बलिया के लोग मान जाएं कि नीरज शेखर सांसद होंगे तो बलिया का विकास हो जाएगा। मैं नहीं मानता हूँ, उनको बलिया के विकास से मतलब नहीं है। उनको जो है एन can प्रकरण जो है हम मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बने रहे उस पर मतलब है। और आज भी सांसद हैं, अगले दो साल तक और सांसद हैं। ऐसा नहीं है कि राज्यसभा सांसद का अधिकार कम हो जाता है। हमारे सबसे जो है बड़ी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के चुनाव से एमपी से भी बड़ा राज्यसभा का ये मेंबर होता है।
हमारी जो बिलें हैं वो लोकसभा में पास होने के बाद राज्यसभा में रखी जाती है तो भी उस पर उसकी मोहर लगने के बाद ही उसका क्रियान्वयन होता है। मैंने नहीं इस पाँच वर्ष में मैंने नहीं देखा कि वो समाजवादी प्रधानमंत्री चंद्रशेखर जी, जो उनके खुद पिता हैं, के नाम का विश्वविद्यालय पूरा करने के सवाल पर सदन में कभी खड़ा होकर के अपना वक्तव्य उन्होंने देना काम किया है। और स्पोर्ट्स कॉलेज के नाम पर भी उनका कोई वक्तव्य आया न, अधूरे पुल है उनका वक्तव्य आया। तो जो भाई सांसद है ही हैं और आपके सांसद का कार्यकाल जो है डबल इंजन की सरकार से जुड़ा हुआ है, तो आज आप विकास की बात तो किए नहीं, तो अब कौन सा सांसद बन जाएंगे, वो सांसद की क्या कैटेगरी हो जाएगी कि अगर राज्यसभा का सांसद बनकर काम नहीं करा पाए तो जनता के द्वारा चुन करके उन कामों को पूरा करा देंगे।
दो, दो सवाल मेरे हैं। एक तो उन्नीस सौ सतहत्तर से लगातार 2004 तक चंद्रशेखर जी समाजवादी जनता पार्टी से लड़े और समाजवादी पार्टी के मुखिया मुलायम सिंह यादव ने समर्थन किया। आपके चुनाव में समाजवादी विचारधारा जुड़े, चंद्रशेखर जी से जुड़े लोग दिख रहे हैं या नहीं?
इस देश के अगर महान लोगों और महान समाजवादियों की हम बात करें तो उसमें हमारे ज़िले के और इस देश के गौरव प्रधानमंत्री श्री चंद्रशेखर जी का नाम आएगा। उनसे बड़ा अभी कोई समाजवादी आज के तारीख में नहीं दिख रहा है। उतना बड़ा समाजवादी विचारक अब कोई अभी कोई नहीं दिख रहा है। उन्होंने कभी भी फिरका परस्त ताकतों का जो साथ देने का काम नहीं किया, भले ही उनको प्रधानमंत्री की कुर्सी भी ठुकरानी पड़ी। किसी कभी किसी के दबाव में उन्होंने संपूर्ण जीवन काम करने का काम नहीं किया। और उन्होंने सोचा कि अगर आरएसएस युक्त भाजपा की सरकार आ जाएगी तो हमारे देश का अमन चमन चमन समाप्त हो जाएगा। उन्होंने जो है अटल बिहारी अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार को भी गिराने का उन्होंने काम किया था। उनका देश से लगाव था, समाज से लगाव था। अगड़े पिछड़ो, दलित, अल्पसंख्यक, हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, पारसी, भारत में रहने वाला हर व्यक्ति से उनका लगाव था, क्योंकि वो जो है एक आदम आम किसान के घर से पैदा होकर के देश की सर्वोच्च कुर्सी पर उन्होंने बैठने का काम किया था। उनको दर्द पता था किसानों का, उनको दर्द पता था कि बाप की क्या मजबूती है बेटी को पढ़ाने में। उन्हें बलिया से बलिया से कम से कम हज़ारों हज़ारों लोगों को उन्होंने जो है एम बी ए और मेडिकल में एडमिशन करा करके उतने परिवारों को उन्होंने मजबूत करने का काम किया। अब उनकी तुलना उनकी बेटे से की जाए, उनकी विरासत को अगर उनके बेटे और उनके लोग सोच रहे हैं तो वही विरासत आनी चाहिए जो चंद्रशेखर के विचारों में था। अगर वह विचार इनमें आ जाए तो आज भी अगर समाजवादी पार्टी की सोच, समाजवादी सोच पैदा हो जाए तो आज भी बलिया उनको सांसद बनाने को तैयार है। चंद्रशेखर जी जब तक रहे तब तक हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष उस समय के आदमी मुलायम सिंह यादव जी ने उनको समर्थन देने का काम किया। उनके न रहने पर भी बिना शर्त समर्थन देकर कर करके उनके बेटे को संसद में पहुंचाने का काम किया, इसलिए कि वो समाजवादी प्रधानमंत्री चंद्रशेखर जी के बेटे थे। आज उनको समाजवाद से कुछ लेना देना नहीं है, उनको किसी दलित से मतलब नहीं है। बता दें कि सत्रह साल के कार्यकाल में किस दलित के यहाँ जा कर करके वो उसको सम्मान बढ़ाने का काम किए हैं और उसको अपने साथ बैठा कर सम्मान बढ़ाए हों, किस पिछड़ों के साथ वो खड़ा हुए हैं। हम अगर सांसद हैं तो हमारी निधि है, निधि है तो हम जितने बांटने का काम करते हैं, अपने कार्यकर्ताओं को दे देते हैं। तो किसी को निधि दे कर करके अपना कार्यकर्ता बना लेना ये सोच नहीं है, ये समाजवादी सोच नहीं है। समाजवादी सोच ये है कि हम बलिए में रहते हैं, उनका घर बलिए में है और अस्पताल से 500 मीटर की दूरी पर है। अस्पतालों की दीवारें जो है लोगों के पान के थूक से भरी हुई हैं। आपका अस्पताल जो है रेफर अस्पताल बन करके रह गया है। अस्पताल के सारे डॉक्टर जो है सरकारी काम कम और व्यक्तिगत प्रैक्टिस अधिक करते हैं। इस सत्रह सालों में इस पर ध्यान दिए होते तो बलिया का अस्पताल रेफर अस्पताल के रूप में नहीं होता। आज हमारे लोगों को जो है और जनपद के लोगों की जो है स्वास्थ्य की सुविधा यहाँ पर प्राप्त हो जाती। तो उन्होंने स्वास्थ्य के क्षेत्र में काम किया, न उनके पिताजी के नाम पर विश्व विश्वविद्यालय समाजवादी पार्टी ने दिया बनवाने का काम किया, न उसको पूरा करके छात्रों के छात्रों के लिए काम किए। जहाँ आज का नौजवान जो है खेल का प्रेमी है, उनके अंदर जुनून है स्पोर्ट्स का, उसको भी उन्होंने पूरा करने के काम नहीं किया।
विजय शेखर कहते हैं प्रोसेस में है, सरकार इस पर धन खर्च कर रही है।
प्रोसेस प्रोसेस में वही है जैसे कि कोई आदमी आज का जो समय चल रहा है, आज के अस्पतालों की व्यवस्था चल रही है, ये अस्पताल के लोग रुपया लेने के लिए मरे हुए आदमी को जो है वेंटिलेटर पर डाल देते हैं और उसके परिवार से कहते हैं कि अभी जो है कोशिश जारी है, आप दूर से ही देख लीजिए उसकी सांस चल रही है। उसकी सांस नहीं चल रही होती है, वो तो जो है वो मशीनें चल रही होती हैं, इनका प्रयास जारी है। अरे हमारा प्रयास जो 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 हमने पंद्रह सोलह में यूनिवर्सिटी दिया, आज दस साल होने जा रहे हैं, वो लड़का जो के मन में होगा कि हम हम बलिया का रहने वाले हैं, हम बलिया की यूनिवर्सिटी से जो है हम, हमें, हम हम जो है सारी डिग्री लेकर के वापस जाएँगे, तो उसका तो वो जो है अब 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 वो हो गया होगा अट्ठाईस बरस का, अब तो उसको नौकरी भी नहीं मिलनी है और आगे का कोई भविष्य भी नहीं है। कौन सा प्रोसेस? प्रोसेस तो ये होता है कि हम सब ठीक ठाक चल रहे हैं, उसका कोई वाह्य विस्तार करना है, उसमें हम लगे हुए हैं। अभी तो आपके यूनिवर्सिटी की दशा वो है कि तीन महीने तक तो आपकी यूनिवर्सिटी अपने प्रांगण में चलती ही नहीं है, वो तो बलिया के किसी विद्यालय में चलती है। इस पर कोई विचार हुआ? अगर उनको नहीं लगा कि हम यूनिवर्सिटी को नहीं बनवा सकते हैं, नहीं पूरा करा सकते हैं, स्पोर्ट्स वाले को नहीं पूरा करा सकते हैं, हम जो सीवर ट्रीटमेंट का काम नहीं पूरा कर,
शहीद स्मारक बसंत यूनिवर्सिटी काम चल रहा है वैसे।
काम चल रहा है, चलता रहेगा। दस वर्ष चल रहा है, दस वर्ष और चलेगा, बीस वर्ष में प, ब, जो बच्चा पैदा हुआ नौजवान हो जाएगा।
अच्छा, एक सवाल और है सर, पांच विधानसभा आपके क्षेत्र में है, दो विधानसभा तो गाजीपुर जिले में, ये पांचों विधानसभाओं में क्या एम बनाए हैं, यहाँ की हालात क्या है, यहाँ की कंडीशन क्या है, पांचों विधानसभाओं में आपने क्या देखा? चूँकि जनसंपर्क कर रहे हैं, लोगों के बीच जा रहे हैं, समझ रहे हैं, देख रहे हैं, गाड़ी से चल रहे हैं, गाँव में घुस रहे हैं, तो क्या हाल है पांचों विधानसभाओं का?
देखिए, पांचों विधानसभा, अगर आप सिर्फ बलिया पर बात करना चाहते हैं तो पांचों विधानसभा में चाहे वो दलित हो, या चाहे पिछड़ा हो, या चाहे अगड़ा हो, सबके मन में एक आक्रोश है। आक्रोश जो है यह धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। 2014 में जब सरकार आई तो उन्होंने अपने घोषणा पत्र में वादा किया था कि हम जो है दो करोड़ रोज नौजवानों को रोजगार देने का काम करेंगे। दस वर्ष में नौजवान दो करोड़ को दस से गुणा कर रहा है तो बीस करोड़ रोजगार हो रहा है। और वो बीस हज़ार भी रोजगार नहीं दे पाए तो नौजवान आपके घर का हो अच्छा हमारे घर का हो, चाहे दलित का घर का हो और चाहे पिछड़ा घर का हो, एम एल ए का घर का हो चाहे एम पी के घर का है, वो हताश की ज़िंदगी जी रहा है और वो लगा है मेरे भविष्य कभी सुधरने वाला नहीं है। इस देश में सबसे अधिक किसान रहते हैं। उस घोषणा पत्र में किसान की आय को दूना करने का सवाल था और इसमें वर्तमान में जो है किसानों का जो ज्वलंत मुद्दा है, फसल पर एमएससी गारंटी का जो है उसका सवाल है, जिस पर हज़ारों लोग जो है प्रदर्शन करते हुए मरे हैं, उसमें भी एक बार न सदन में चर्चा हुई है दस साल में, और न किसानों के एमएसपी पर उन्होंने कोई अपना स्पष्ट बयान दिया है। चौदह साल पहले कहे थे कि इस देश का इतना धन काले धन के रूप में बाहर के बैंकों में जमा है कि अगर उस धन को हम जब हमारी सरकार बनेगी तो उसको उस अपने धरती पर खींच करके लाएंगे, हर परिवार को पंद्रह पंद्रह लाख रुपया देंगे। और हमें तो नहीं मिला साथी, आप पत्रकार साथी हैं, चौथे स्तंभ में हो सकता है आपको मिला हो, लेकिन हमारे जानकारी में हमारे गांव में किसी को नहीं मिला है। तो ये सब इंतज़ार करते करते कि अब मिलेगा, अब मिलेगा, अब मिलेगा, वो सब ख़त्म होते होते पाँच किलो राशन पर आ गया और पकौड़े पर आ गया। देश के नौजवानों को नौकरी की आवश्यकता नहीं है, देश का नौजवान जो है पकौड़ा तल करके अपना जीवन व्यतीत कर ले। अगर देश का नौजवान सिर्फ पकौड़ा तलने लगेगा तो खरीदार किस धरती किस देश का आएगा? अगर इस देश का हर नौजवान पकौड़ी की दुकान बना लेगा तो खरीदने वाला तो बाहर से आएगा, हैं? या अगर बीस अगर बीस करोड़ रोज़गार देने का वादा किए और बीस करोड़ मान ही लीजिए कि अगर बेरोज़गार हैं और एक सौ चालीस करोड़ का भारत है तो एक दुकान पर सात ग्राहक हुआ।
लोकल मुद्दे बात करते हैं सर, क्या पांचों विधानसभा में सड़कों की, बिजली की, जल समस्या, पेयजल की क्या है, आपने कुछ है?
इस हिंदुस्तान का सबसे बड़ा घोटाला होगा तो उनका स्वच्छ जल मिशन का घोटाला होगा, जो गांव में जो है हर गलियों को खोद दिया गया है, आवागमन के सारे रास्ते बंद हो गए हैं। जो पीडब्ल्यू सड़कों का मानक होता है कि हमारी सड़कें जो है हम आज बनाते हैं कम चौड़ाई की सड़कें, कल तय करते हैं कि आबादी बढ़ रही है, यातायात बढ़ रहा है, उसको चौड़ा किया जाएगा। आज पूरे जनपद में पीडब्ल्यूडी का जो पेंटेड भाग है उसको छोड़ करके किनारे गड्ढा बना करके पाइप डाला जा रहा है। अब इन सड़कों का चौड़ीकरण होने का हुआ तो क्या इस जिले के अधिकारी भांग खाकर सो गए हैं कि जब उसका विस्तार होगा, सड़कों चौड़ीकरण होगा तो वो पाइपलाइन कहाँ होगी? अगर उस पाइपलाइन में कोई लीकेज होगा तभी पूरी सड़क को तोड़ना पड़ेगा।
मास्टर प्लान प्लान के तहत काम नहीं हो रहा है,
कोई नहीं काम हो रहा है, ये तो लूट खसोट हो रहा है। ये वही कंपनियां काम कर रही हैं उत्तर प्रदेश में, वही कंपनियां काम कर रही है जिस कंपनियों ने काम लेने से पहले हजारों करोड़ रुपया जो है इनके चुनावी फंड में देने का काम किया है। वही कंपनियां उत्तर प्रदेश में काम कर रही है। तो जो हज़ार करोड़ आपको चुनावी फंड देकर काम करने आएगा तो न उसकी गुणवत्ता होगी और न वो, चूँकि आपको पैसा दिया हुआ है ना आप उस पर नकेल कस सकते हैं।
उसके लिए ईमानदारी चाहिए, उसके पास चरित्र चाहिए, उसके उसके पर आत्मबल चाहिए। जब हम किसी से रुपया घूस के रूप में ले लेंगे तो हमारा आत्मबल और चरित्र गिर जाता है। इसलिए इन कंपनियों पर कोई नकेल नहीं कस रहा है।
ये दूसरा चुनाव है सत्ता के सामने, इसके पहले भी आप सत्ता के सामने लड़े, इस बार भी सत्ता के सामने लड़े हैं, तो सत्ता के सामने लड़ने के लिए क्या अपनी योजना है?
देखिए, हम लोग जो है विश्व के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश में रहते हैं। हमको पूरा का पूरा विश्वास है या था जब हम 2019 में चुनाव लड़े थे कि मतदान जब जनता कर देगी तो आयोग उसको ईमानदारी से काउंटिंग करके रिजल्ट देने का काम करेगा। लोग कहते थे, हम लोग राजनीति में हैं, विश्वास नहीं होता था कि देश से लोकतंत्र उठ रहा है। देश से आयोग पर भी प्रश्नवाचक चिन्ह जो लगाते थे, उस पर हम लोग मरहम लगाने का काम करते थे कि ऐसा नहीं होगा, ये स्वतंत्र एजेंसियां हैं। लेकिन वो सारे का सारा काम ये लोग कर रहे हैं जो किसी पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में एजेंसियां काम कर रही हैं। यह निष्पक्ष नहीं रह गई हैं। भारतीय जनता पार्टी के जो है संगठन के रूप में ये लोग काम कर रहे हैं और यह जो है लोकतांत्रिक देश के लिए कहीं से भी बेहतर नहीं है। अगर देश में लोकतांत्रिक व्यवस्था समाप्त हो जाएगी तो निश्चित रूप से भारत से संविधान समाप्त हो जाएगा। और जब भारत से संविधान समाप्त हो जाएगा तो फिर हमारे भी बोलने पर ताला लगेगा और आपके सवाल पूछने पर भी ताला लग जाएगा।
एक दो मुद्दे और होंगे सर। दोआबा विधानसभा क्षेत्र दो दो नदियों से घिरा है। आज भी देखा जाता है कि राष्ट्रीय राजमार्ग के बंदे के किनारे लोग अपने जीवन को यापन कर रहे हैं। आप भी जाते होंगे, देखते होंगे, तो क्या प्लान है आप उनके लिए, क्या सोच रखा है आपने बाढ़ पीड़ितों के लिए, कटान पीड़ितों के लिए?
देखिए, ये तो हर आदमी को सोचना चाहिए कि जब हम बाढ़ से हमारा घिरा हुआ क्षेत्र है तो उसकी तैयारी हम पहले कर लें। चूँकि विभागों पर किसी का कंट्रोल नहीं है, उसकी मॉनिटरिंग अच्छी तरह से नहीं हो रही है। जब मैं अक्सर देखता हूँ कि जब बाढ़ आती है, अब पता चलता है कि सरजू नदी में बाढ़ आ गई है, अब बलिया गंगा नदी में आने वाली है, तो जो है इस जनपद में जो है हज़ारों हज़ारों ट्रक बोल्डर आने लगता है और हज़ारों हज़ारों लाखों लाखों बोरियों में जो है बालू भरने लगते हैं। क्या इनको पता नहीं होता है कि इस ये यह बाढ़ का इलाका है, उसकी तैयारी समय से पूरा कर लें?
वो इसलिए समय से पूरा नहीं करते हैं कि उनका काम दिखने लगेगा। अब बाढ़ में इसलिए काम करते हैं कि हम उस जो है सरकार के धन को लूट लेंगे और मेरी कोई जांच नहीं हो पाएगी। अगर जितना पैसा बाढ़ क्षेत्र में बाढ़ विभाग को मिला है, अगर उस पैसे का सही से सदुपयोग हो गया होता तो हमारे बलिया के कई गांव जो है उजड़ने से बच गए होते। हम अगर हम हम अगर आपके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जनता ने मुझे चुना तो हम आपके सवाल पर सड़क से लेकर सदन तक अपनी बात को उठाने का काम करूँगा। सदन के सामने भी बैठूँगा बलिया के सवाल पर कि बलिया की स्थिति क्या है। सदन में नहीं सुना गया तो सदन के बाहर बैठूँगा। यहाँ पर प्रदेश के मुख्यमंत्री को मैं सचेत करूँगा, वो नहीं सुनेंगे तो पर, आज मेंबर ऑफ पार्लियामेंट उनके विधानसभा के सामने बैठूँगा। या कलेक्टर नहीं सुने सुनेंगे, यहाँ के अधिकारी नहीं सुनेंगे तो लोकतांत्रिक तरीके से अपनी बात को मनवाने के लिए सड़कों पर बैठने का काम करूँगा, ताकि जनता ये सोचे कि यह यह सांसद हमारा जो है हमारे लिए काम कर रहा है, हमारे हम हमारे बबूदी के लिए काम कर रहा है। तो देश के सवाल पर कोई समझौता नहीं, अपने मतदाताओं के सवाल पर कोई समझौता नहीं। जो हमारे ज़िले की दुर्दशा है उसको उससे निजात पाने के लिए हर व्यक्ति को सम्मान मिले, दलित को, अगड़ा को, पिछड़ा को, इसके लिए मेरा संपूर्ण जीवन समर्पित रहेगा।
अच्छा, झुग्गी झोपड़ी में रहने वालों के क्या हालात हैं?
इनके भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि हमने जो है इतने आवास करोड़ करोड़ कितने करोड़ आवास बनवा दिए हैं कि अब जो है ये देखिए दो हज दो हज़ार सात में एक कांग्रेस की सरकार थी तो एक गांव आई जो है सर्वे हुआ था कि गांव में कितने लोग जो है झोड़ी झोपड़ी में रहने का काम करते हैं। तो अगर उसकी संख्या सपोज कर लीजिए कि हिंदुस्तान में एक लाख थी तो एक लाख मकान बनने के बाद हिंदुस्तान को तो झुग्गी झोपड़ी से मुक्त हो जाना चाहिए था ना। तो वो लगातार जो है आवास बनते रहे हैं, हर सरकार में बनते जा रहे हैं और पात्रों पा, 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 पात्र व्यक्तियों की कमी नहीं हो पा रही है। तो मैं निश्चित रूप से कहूँगा कि ये सरकार के बहुत बड़े खजाने की लूट जो है इस योजना के तहत की जा रही है।
अच्छा, दूसरी है कि ये आपका जिला आग आगजनी का भी शिकार हो जाता है, आग लगती है, अफरा तफरी मचती, लोग मरते हैं, जानवर मरते हैं, तो क्या वो जो आग लगती है उस बस्तियों के क्या हालात होते हैं?
देखिए, जहाँ जहाँ एक यह प्राकृतिक आपदा है, जहाँ आग लग जाए उसको प्रशासन को, वहाँ के नेताओं के बीच बैठकर उस गाँव में जा कर के उसका पूरा सर्वे करना चाहिए कि यह आदमी जो है अपना अपना घर बस, बसाने के लायक है कि नहीं है, इसके पास जो है जीवन यापन करने के लिए पैसे हैं कि नहीं है, रोज़मर्रा के सामान हैं कि नहीं है। जब कहीं आग लगती है तो प्रशासन जाता है और दस बीस किलो जो उसको राशन दे देता है, उसके बाद उसकी सुध लेने वाला कोई नहीं रह जाता है। वो फिर जो है भगवान के भरोसे जो है उसी झोपड़ी में अपना जीवन व्यतीत करने का काम करता है।
अच्छा, उद्योग धंधे की बात हो रही है, विपक्ष ये कहता है कि कटाई मिल, चीनी मिल चालू होगा, बहुत जल्दी चालू होगा, बेरोजगारी दूर होगी, रोजगार के संसाधन बढ़ेंगे, आप संतुष्ट हैं?
देखिए, अगर हम बलिया का रहने वाले हैं और देश में कल कारखाने बढ़ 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 रहे हैं, बहुत प्रदेश कल कारखानों का नाम से जाने जाने लगा है। बलिया के लोग कम से कम गुजरात में, नोएडा में, मुंबई में, दक्षिण भारत में लाखों लोग जो है यहाँ से मजदूरी और काम करने के लिए जाते हैं। बलिया में अच्छी ज़मीन भी है, अच्छा वातावरण भी है, तो भी कोई देश का पूंजीपति बलिया में अपना निवेश करने का काम नहीं करता है, और न कोई सरकार करती है, और न आज तक वो चीनी मिलों का उद्धार हो पाया, और न कताई मिल का उद्धार हो पाया। वो सैकड़ों एकड़ ज़मीन आज उसी तरह से पड़ी हुई है। रोज़गार देने की मंशा अगर सरकार की साफ होती तो निश्चित रूप से उसको उसको बदल कर, उसका स्वरूप बदल कर, जिसकी डिमांड हो उसका प्रोडक्शन कर कर करके बलिया के लोगों को रोज़गार दिया जा सकता था। लेकिन ऐसा सरकार को आपको रोज़गार देने की मंशा नहीं है। सरकार की मंशा क्या है कि एक हिंदुस्तान में वो तबका हो जो बिल्कुल गरीबी की अंतिम लाइन पर पहुँच जाए, उसको नौकरी रोज़गार न दिखाई दे, उसको शिक्षा न दिखाई दे, उसको सिर्फ अपना पेट दिखाई दे। और दूसरा वो तबका जो इतना पूंजीपति हो जाए कि हिंदुस्तान के नंबर एक दो लाइन में है ही है, वो विश्व के जो है पूंजीपतियों की लाइन में एक बन जाए। ये हमारा अंतर है।
अच्छा, एक नेताजी, मेडिकल के क्षेत्र में क्या लग रहा है कि लोग इलाज के लिए बलिया में संतुष्ट हैं आपकी नज़र में? चूँकि आप भी नेता हैं, विधानसभा की भी राजनीति किए हैं, तो बलिया हेल्थ के मामले में आप बेहतर है?
बलिया हेल्थ के मायने में शून्य है, यहाँ पर कोई भी सुविधा नहीं है। अगर बगल का जनपद मऊ नहीं रहता तो इस देश के कम, हमारे जनपद के हजारों हजारों बच्चे माँ के गर्भ में ही मर गए होते। ये तो बगल का जनपद है, स्वास्थ्य के मायने में आगे है। तमाम वहाँ अच्छे अच्छे अस्पताल खुल गए हैं। बलिया से दूरी जो है साठ किलोमीटर की है। लोग एक घंटा, सवा घंटा में पहुँच कर अपनी जान बचा लेते हैं। बलिया में तो जान बचाने कोई बचने का सवाल ही नहीं है।
लेकिन सवाल ये भी उठता है, सरकार में आपकी भी रही है तो उस, उस सरकार में भी अखिलेश जी भी रहे, मुलायम सिंह भी रहे, उस समय हेल्थ की व्यवस्था क्या बेहतर लग थी क्या उस समय?
आज़ादी से पहले और आज़ादी के बाद जिनकी जिनकी सरकारें रही हों, हमने आपके अच्छे स्वास्थ्य के लिए विक्रमादित्य पांडे के ज़माना याद कीजिएगा कि वो नया निर्माण हुआ था तो विक्रमादित्य पांडे की ही then थी। और अगर यहाँ पर
हॉस्पिटल बिल्डिंग वगैरह,
हॉस्पिटल बिल्डिंग के अलावा जो सेंटर खुला,
ट्रॉमा सेंटर,
ट्रामा सेंटर खुला, वो हमारे ही सरकार की और यहाँ के मंत्री की देन थी। मंत्री जी सरकार पर दबाव बनाकर आपको एक जो है सुविधा उन्होंने उपलब्ध कराने का काम किया था। वो भी आज जो है अपने माने के अनुरूप पर चल नहीं रहा है। यहाँ तक कि बलिया के लोग घायल होते हैं या किसी विवाद में चोटिल होते हैं तो उनको यहाँ पर एक्सरे तक की भी सुविधा नहीं है। मैं तो ये भी देखा हूँ कि एक्सरे कराने के लिए भी बलिया के लोगों को आजमगढ़ और गाजीपुर जाना पड़ता है। इससे स्वास्थ्य के मायने में खराब जनपद इस हिंदुस्तान में कोई नहीं होगा।
चलिए, मेरा अंतिम सवाल है सनातन पांडे जी से, समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी हैं, आप यदि सांसद होंगे तो बलिया के लिए स्पेशल क्या करेंगे?
हम अगर सांसद बनेंगे तो समाजवादी प्रधानमंत्री चंद्रशेखर जी के नाम के जो अधूरे काम हैं, स्पोर्ट्स कॉलेज हो चाहे विश्वविद्यालय हो, उसको अपने ही कार्यकाल में पूर्ण पूर्ण कर, कर पूर्ण कराने के लिए प्रदेश सरकार पर भी दबाव बनाऊँगा और केंद्र की सरकार पर भी दबाव बना करके उसको पूरा करने का मैं काम करूँगा सदन में अस्पताल के सवाल पर ये रिफर अस्पताल न रह जाए, भले ही इसका मुझे खामियाजा व्यक्तिगत रूप जीवन में भोगना पड़ेगा, लेकिन इस अस्पताल को बबूदी के लिए अस्पताल अस्पताल रहे, इसके लिए मैं प्राथमिकता के आधार पर काम करूँगा। बाढ़ पीड़ितों के लिए चूँकि मैं इंजीनियर हूँ और मैं जानता हूँ कि किसको कैसे बचाया जा सकता है और कैसे किसी क्षेत्र को जो है सुधारा जा सकता है, उसकी योजना जो यहाँ के इंजीनियर, यहाँ के शासन के लोग, जो डिपार्टमेंट लूटने के लिए बनाता है, उसको मैं लूटने का अड्डा नहीं बनने दूँगा, वो जो है जिसको धरातल पर उतारने का काम करूँगा।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। चूँकि नेताजी को क्षेत्र में जाना है और इसलिए मैंने जो समय लिया उस समय के तहत हमारी बात हुई सनातन पांडे से। फिर हम आपसे जुड़ेंगे। नमस्कार।